साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग जो है उत्तराखंड पीसीएस 2024 की प्रारंभिक परीक्षा के लिए उत्तराखंड के जो प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र हुए हैं या जो एग्जाम हुए हैं, उन प्रश्न पत्रों को यहाँ पर हम लोग एक एक करके सॉल्व कर रहे हैं। और आज के वीडियो में हम लोग जो है उत्तराखंड पीसीएस परीक्षा 2009-10 की जो प्रारंभिक परीक्षा हुई थी उस प्रश्न पत्र को यहाँ पर हम लोग सॉल्व करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। ये आपके आगामी परीक्षा जो जुलाई 2024 में होनी है उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। इसमें पहला प्रश्न है कि अल्मोड़ा के निकट लखुडियार लखुडियार पर लाल रंग से उकेरी गई जो मानव आकृतियां मिली हैं वे किस काल की हैं? तो ये आपकी पाषाण काल की हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते के दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है? तो ये आपके जम्मू कश्मीर के झेलम नदी घाटी के तट पर स्थित बुर्ज होम से मिला है। ठीक है, लोथल कहाँ है? लोथल आपका गुजरात में स्थित एक हड़प्पाकालीन स्थल है जो एक हड़प्पा काल का गोदीवाड़ा रहा है या कह सकते हैं बंदरगाह रहा है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे प्राचीन है? चार वेद हैं, चारों वेदों में सबसे प्राचीन आपका ऋग्वेद है। अगला है, मौर्य काल में शिक्षा ग्रहण करने का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा रहा है? तक्षशिला, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान अश्वघोष किसके समकालीन थे? तो अश्वघोष जो है कनिष्क के समकालीन थे। कनिष्क के काल में ही जो है चतुर्थ बौद्ध संगीत का आयोजन हुआ था। आगे चलते हैं। अगला है, गणित की पुस्तक लीलावती के लेखक कौन थे? भास्कराचार्य जो है इसके लेखक थे। ब्लैक पगोडा कहाँ है? ब्लैक पगोडा जो है कोणार्क जो सूर्य मंदिर है उसे ही ब्लैक पगोडा कहते हैं। ये आपका कहाँ पे है? गुजरात, ये उड़ीसा के कोणार्क में स्थित है। इसका निर्माण तेरहवीं शताब्दी में नरसिंह देव वर्मन प्रथम के द्वारा करवाया गया था। आगे चलते हैं, किस प्राचीन भारतीय पुस्तक का पंद्रह भारतीय एवं चार विदेशी भाषाओं में अनुवाद हुआ है? तो पंचतंत्र, जो कि गुप्तकालीन पुस्तक है, इसका जो है अनुवाद जो है पंद्रह भारतीय और चार विदेशी भाषाओं में करवाया गया है। इसके लेखक विष्णु शर्मा रहे हैं। अगला प्रश्न है कि किस राजवंश ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया है? देखिए, राजपूत, मौर्य, गुप्त ने इन्होंने ये इनका शासन उत्तर भारत पर था, परंतु जो चालुक्य हैं इनका शासन दक्षिण भारत पर रहा है। ठीक है, चालुक्य चालुक्यों का शासन दक्षिण भारत में रहा है। कहा जाता है कि एला, एली, कहा जाता है कि एलिफेंटा के प्रसिद्ध गुफा मंदिरों का संबंध था किससे? राष्ट्रकूटों से था। किससे था? राष्ट्रकूटों से इसका संबंध था। इन्होंने इसका निर्माण करवाया था। महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो ये आपका अलबरूनी था। अलबरूनी महमूद गजनवी ने 1001 से 1027 के मध्य सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था। अलबरूनी की किताब है किताबुल हिंद। आगे चलते हैं, खानवा के युद्ध में कौन पराजित हुआ? खानवा के युद्ध जो है बाबर और राणा सांगा के मध्य में 1527 में हुआ था, जिसमें राणा सांगा की पराजय होती है। हल्दी घाटी का युद्ध किस वर्ष हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध जो है महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य में पंद्रह ईस्वी में हुआ था।
आगे चलते हैं, हुमायूं नामा का लेखक कौन था? हुमायूं नामा का लेखक गुलबदन बेगम। गुलबदन बेगम जो है ये बाबर की पत्नी, बाबर की पुत्री और हुमायूं की बहन और अकबर की बुआ रहती हैं। अगला है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई में, बम्बई किससे लिया था? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने पुर्तगालियों से लिया था। देखिए उन्नीस सॉरी सोलह सौ इकसठ में पुर्तगालियों ने अपनी राजकुमारी कैथरीन ब्रिगेंजा का विवाह ब्रिटेन के राजकुमार चार्ल्स द्वितीय से कर दिया था और बम्बई को जो है दहेज स्वरूप दिया था। प्लासी का मैदान, ये जो प्लासी का युद्ध होता है ये मैदान कहाँ स्थित है? तो ये पश्चिम बंगाल में स्थित है। प्लासी का जो युद्ध होता है वो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ था। अंग्रेजों किस, जो अंग्रेज सेनापति थे रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के मध्य में होता है, जिसमें सिराजुद्दौला की हार होती है। पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों को हराया था किसने? अफगानों में। जो ये पानीपत की तीसरी लड़ाई होती है चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ में होती है। किसके मध्य में? मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य में। अहमद शाह अब्दाली अफगान था, जिसमें मराठों की हार होती है। वह महिला जिसने, वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, अवध में बात कर रहे हैं, तो ये थी बेगम हजरत महल। जबकि झांसी, झांसी में किसने किया था? लक्ष्मीबाई ने किया था। अगला है कि किस वायसराय की हत्या उसके कार्यकाल में की गई? लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो की, की हत्या जो है उसके कार्यकाल में की गई थी। कहाँ पर? अंडमान निकोबार में। इसका कार्यकाल जो है अठारह सौ उनहत्तर से लेकर अठारह सौ बहत्तर तक रहता है। जो पहली जनगणना है वो लॉर्ड मेयो के समय में ही कराई गई थी। अगला है अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में स्थापित भारत का प्रथम राजनीतिक संगठन कौन सा था? अठारह सौ अड़तीस में स्थापित जो पहला राजनीतिक संगठन था वो था जमींदारी एसोसिएशन, जिसे लैंड लैंड होल्डर सोसाइटी के नाम से भी जाना जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस मार्च उन्नीस सौ अड़तीस को की गई। इसके संस्थापक सदस्यों में द्वारिकानाथ टैगोर, प्रसन्ना कुमार टैगोर, राधाकांत देव का नाम आता है। द्वारिकानाथ टैगोर जो हैं ये देवेंद्रनाथ टैगोर के पिता थे और कह सकते हैं रविन्द्रनाथ टैगोर के बाबा थे। यहाँ पे दो सूचियां हैं, सुमिलित करना है। महात्मा गांधी का संबंध जो है दांडी मार्च से रहा तो वन से मिला देंगे। जवाहरलाल नेहरू का संबंध जो है लखनऊ कांग्रेस में पूर्ण स्वराज की मांग से था तो चार से मिलाएंगे। खान अब्दुल गफ्फार खां की का जो संबंध है लाल कुर्ती अभियान से था तो दो से मिलाएंगे। वल्लभ भाई पटेल का संबंध जो है बारदौली सत्याग्रह से था, तीन से मिला देंगे तो आपका क्या हो जाएगा? One four two three, one four two three, D option हो जाएगा आपका। आगे बढ़ते हैं। अंग्रेजों के विरुद्ध भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ बयालीस में, सात अगस्त उन्नीस सौ बयालीस में ये जो अधिवेशन होता है, मतलब एक बैठक होती है, वहाँ पे ये प्रारंभ करने का डिसीजन लिया जाता है और आठ अगस्त से इसको प्रारंभ किया जाता है। आगे चलते हैं। लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की सेवा के उद्देश्य से कौन सा समाचार पत्र प्रारंभ किया था? इन्होंने दो समाचार पत्र केसरी और मराठा ना, मराठा जो है इन्होंने प्रारंभ किए थे। केसरी जो कि आपकी मराठा भाषा में थी और मराठा जो थी वो इंग्लिश भाषा में थी। तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। जलियांवाला बाग कत्लेआम किस शहर में हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को अमृतसर में हुआ था, पंजाब के अमृतसर में। ठीक है, इस समय भारत का वायसराय लॉर्ड चेम्सफोर्ड था। महात्मा गांधी ने पहला आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था? तो ये जो है आपका कब किया था? कम्युनल अवार्ड के समय किया था। कम्युनल अवार्ड के समय उन्नीस सौ बत्तीस में किया था। ठीक है, 20 सितंबर 1932 को पुणे के यरवदा जेल में किया था। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस वाद या किस केस में फांसी दी गई थी? तो लाहौर षड्यंत्र केस में इनको फांसी दी गई थी। कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी। इनके बाद जो है राजेंद्र प्रसाद बनते हैं। ठीक है, 1908 में छह वर्ष की कारावास की सजा स्वतंत्रता संग्राम के किस उग्रवादी नेता को या कह सकते हैं गरम दल के नेता को दी गई? तो ये थे बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक को दिया गया था। भारतीयों के विरोध के कारण बंगाल को फिर से कब एकीकृत किया गया? 1911 में। विभाजन कब होता है? 1905 में। फिर से एकीकृत कब किया जाता है? 1911 में। आगे चलते हैं। अगला है servant of servants of India society के संस्थापक कौन थे? तो ये थे गोपाल कृष्ण गोखले, जिन्होंने इसकी स्थापना 1905 में की थी। कहाँ पर? महाराष्ट्र के पुणे में, जिसका उद्देश्य नौजवानों को सार्वजनिक जीवन के लिए प्रशिक्षित करना था। महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन में निम्नलिखित घटनाओं का सही कालानुक्रम कालानुक्रम क्या है? ये चार घटना है। सबसे पहले इसमें चंपारण सत्याग्रह होता है 1917 में, फिर आपका चंपारण के बाद खेड़ा सत्याग्रह होता है ये 1918 में, 1918 में ही अहमदाबाद मिल हड़ताल होता है तीसरे नंबर पे, और 1920 में जो होता है असहयोग आंदोलन होता है। तो एक तीन दो चार, एक तीन दो चार आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मुस्लिम लीग ने भारत के विभाजन की मांग का प्रस्ताव अपने किस अधिवेशन में किया था? लाहौर अधिवेशन, जो कि 1940 में होता है, जिसकी अध्यक्षता किसने की थी? मोहम्मद अली जिन्ना ने की थी। कांग्रेस मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906 में हुई थी। कहाँ पे? ढाका में हुई थी। महात्मा गांधी ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी है? तो गुजराती भाषा में लिखी है। कौन सी पुस्तक का नाम क्या है? The story of my experiments with truth, English में इसका जो नाम है। निम्नलिखित में से कौन उदारवादी नहीं था? तो फिरोज शाह मेहता, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, ये उदारवादी नेता माने जाते हैं या नरम दल के नेता माने जाते हैं, परंतु बाल गंगाधर तिलक जो हैं ये, ये गरम दल के नेता माने जाते हैं। आगे चलते हैं। अगला है भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात वाटरफॉल जो जोग जलप्रपात है, जिसे गरसोप्पा जलप्रपात भी कहते हैं, किस नदी पर है? तो ये सारावती नदी पर। कहाँ पर है? कर्नाटक में है। अगला है दुनिया में सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड के बाद दूसरा सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो सबसे बड़ा तो ग्रीनलैंड है, दूसरा बताना है कौन सा है, तो यह है न्यूगिनी। न्यूगिनी के बाद बोर्नियो आता है। ठीक है, न्यूगिनी के बाद बोर्नियो आता है, जिसपे आपका इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया, मलेशिया और ब्रुनेई जो देश हैं वो इस पर स्थित हैं। आगे चलते हैं, हमारे जलमंडल का सबसे बड़ा भाग कौन सा है? तो प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है सारे महासागरों में। ओजोन परत या जो लेयर है अवस्थित है किसमें? समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर में अवस्थित है ये। अगला है निम्नलिखित भारतीय द्वीपों में से कौन सा द्वीप भारत और श्रीलंका के मध्य में है? तो रामेश्वरम जो है ये भारत और श्रीलंका के मध्य में स्थित है। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र उच्च तीव्रता की भूकंपीय मेखला में नहीं आता है? तो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, कच्छ, ये सभी जो है उच्च तीव्रता के भूकंपीय मेखला में आते हैं, परंतु कर्नाटक का पठार जो है ये उच्च तीव्रता के भूकंपीय मेखला में नहीं आता है। निम्नलिखित में से किसे ओशनियों, ओशनिया के नाम से अभिहित अभिहित देशों के भौगोलिक समूह में सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसमें देखिए आपका मेलानेशिया, माइक्रोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड ये सभी आते हैं, परंतु इसमें आपका इंडोनेशिया नहीं आएगा।
पृथ्वी की भूमध्य रेखा की कुल लंबाई कितनी है? भूमध्य रेखा की कुल लंबाई पूछा है, ठीक है, जो सारे देशों से होकर गुजरेगी, ये चालीस हजार किलोमीटर, लगभग चालीस हजार किलोमीटर है, ठीक है। जबकि जो विषुवतीय व्यास है, व्यास की बात करें, जो विषुवतीय व्यास है वो बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर है। आगे चलते हैं, अगला है किस जगह, किसी जगह का स्थानीय समय छः बज रहा है, छः बजे, छः बजे प्रातः है, जबकि ग्रीनविच मीन टाइम जीएमटी जो है तीन प्रातः है, उस जगह की देशांतर रेखा क्या होगी? देखिए दोनों में डिफरेंस कितना, तीन घंटे का, तो तीन घंटे, एक घंटे का जो डिफरेंस होता है, ऐसे आप देखिए चौबीस घंटे में पृथ्वी तीन सौ साठ डिग्री घूमती है, तो एक घंटे में पंद्रह डिग्री घूमेगी, तो तीन घंटे में कितना घूमेगी, पैंतालीस डिग्री घूमेगी, पैंतालीस डिग्री, तो पैंतालीस डिग्री ये पूर्व में होगा, क्योंकि जीएमटी जो है तीन बजे प्रातः है और टाइम जो है आपका छः बजे, मतलब आगे है, तो इसलिए पूर्व होगा। यदि यहाँ पे उल्टा होता कि जीएमटी छः बजे होता और जगह के स्थानीय समय तीन बजे होता, तो ये क्या होता, पैंतालीस डिग्री पश्चिम होता, तो यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा। इनमें से कौन ग्रेट लेक्स या कह सकते हैं कि महान झीलों का हिस्सा नहीं है, कौन सा नहीं है? महान झीलें कनाडा और अमेरिका, यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका में फैली हुई पांच झीलें हैं। कौन कौन सी? सुपीरियर, मिशिगन, हुरून, हुरून झील, इरी और ओंटारियो, जिसमें आपका बियर झील नहीं आता। बियर झील आपका कनाडा में अवस्थित झील है। शिवालिक श्रेणियों की ऊंचाई कितनी है? 850 से लेकर के 1200 मीटर के मध्य है। कितने भारतीय प्रदेशों से होकर के कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है? तो ये आठ राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से हैं? तो यदि आप पश्चिम से पूर्व चलेंगे, पश्चिम से आप मैप में देखेंगे तो सबसे पश्चिम में गुजरात, फिर राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। मिजोरम सबसे पूर्व में रहेगा। अगला है वन अनुसंधान शोध वन अनुसंधान शोध संस्थान कहाँ अवस्थित है? ये आपका देहरादून में है। इसकी स्थापना वर्ष 1906 में हुई थी। अगला है आपका असम में मानस अभ्यारण्य या जो मानस राष्ट्रीय उद्यान है, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये हाथियों के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। फसल चक्र आवश्यक है किस लिए? तो विभिन्न फसलों की ये मृदा की उर्वरा शक्ति में वृद्धि के लिए फसल चक्र आवश्यक होता है। सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को क्या कहते हैं? इसे ओलेरी कल्चर कहते हैं, ओले, ओलेरी कल्चर कहते हैं। फ्लोरीकल्चर सजावटी पुष्पों का संवर्धन एवं अध्ययन, संवर्धन एवं अध्ययन होता है। पोमोलॉजी फलों का अध्ययन होता है। हार्टिकल्चर में फल, सब्जी तथा उद्यान पादपों का संवर्धन एवं अध्ययन होता है, जबकि ओलेरी, ओलेरी कल्चर में सब्जियों का अध्ययन होता है। आगे चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश अरंड तेल बीज का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है? तो यह है भारत आपका। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि भारत का निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? कोच्चिन, मुंबई, चेन्नई, विशाखापट्टनम। इसमें से चेन्नई जो है ये प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है, ये कृत्रिम बंदरगाह है। ये पूर्वी तट पर देश का सबसे पुराना तथा दूसरा सबसे बड़ा बंदरगाह है।
अगला निम्नलिखित में से किस प्रदेश में अभ्रक संसाधन सर्वाधिक है? तो इन विकल्पों में राजस्थान सबसे अधिक यदि देखा जाएगा तो आपका कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश 67 परसेंट, फिर दूसरे नंबर पर बिहार है 22 परसेंट, फिर तीसरे पे झारखंड है 8 परसेंट और चौथे पे है सॉरी तीसरे पे राजस्थान 8 परसेंट और चौथे पे झारखंड 3 परसेंट। ठीक है, देखिए अब अब वर्तमान में विश्व में अभ्रक के उत्पादन में शीर्ष नंबर पे कौन सा है? चाइना है। इससे पहले भारत हुआ करता था उत्पादन में। आगे चलते हैं, दुलहस्ती बिजली स्टेशन किस नदी पर है? तो ये चिनाब नदी पर है। कहाँ पर है? चिनाब नदी पर अवस्थित है। भारत में पहली रेल लाइन कब शुरू हुई? एटीन फिफ्टी थ्री, अट्ठारह सौ तिरपन में मुंबई के थाने में प्रारंभ होती है और इस समय गवर्नर कौन था? लॉर्ड डलहौजी था। अगला है चंद्रमा क्या है? चंद्रमा एक उपग्रह सैटेलाइट है पृथ्वी का। बाकू की प्रसिद्धि क्यों है? बाकू क्या है? ये अजरबैजान की राजधानी है। यह कैस्पियन सागर के तट पर स्थित सबसे बड़ा शहर है। यह पेट्रोलियम के भंडारण और उत्पादन की दृष्टि से काफ़ी समृद्ध है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला है भारत में केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है? वर्तमान में जो केंद्र शासित राज्य हैं या प्रदेश हैं वो कितने हैं? आठ हैं। ठीक है, प्रश्नकाल में ये सात था। आठ कौन से? नाम याद रखिएगा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़ है। इसके अतिरिक्त दादर नगर हवेली और दमन दीव। पहले देखिए दादर नगर हवेली और दमन दीव अलग अलग होते थे, परंतु अब इसको एक साथ मिला दिया गया है। दादर नगर हवेली एवं दमन दीव ये एक संसदीय प्रदेश है। दिल्ली है, लद्दाख है, लक्षद्वीप है और जम्मू कश्मीर तथा पुडुचेरी है। संविधान का कौन सा अनुच्छेद दोष सिद्धि के संबंध में अभियुक्तों को दोहरे दंड व स्व अभिशंसन से संरक्षण प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 20 आर्टिकल 20 प्रदान करता है। भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? वर्तमान में यह लीगल राइट है। संविधान जब प्रारंभ हुआ था तो उस समय ये क्या था? ये मूल अधिकारों के तहत आता था, मौलिक अधिकार था, परंतु वर्तमान में ये लीगल राइट है। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को जो है मौलिक अधिकारों से हटा करके विधिक अधिकार बना दिया गया है। अब ये आर्टिकल 301 के तीन सौ ए के तहत है, थ्री हंड्रेड ए के तहत आता है ये। अगला है भारत के कंट्रोलर और ऑडिटर जनरल कैग की रिपोर्ट का परीक्षण निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति करती है? तो लोक लेखा समिति, जिसे इंग्लिश में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी कहते हैं, तो लोक लेखा समिति के द्वारा किया जाता है। ठीक है, लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा के और 7 राज्यसभा के होते हैं। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को निम्नलिखित में से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो ये राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। देखिए जो निर्वाचन संबंधित जो प्रावधान है वो संविधान के भाग 15 के अनुच्छेद 324 से लेकर 329 के बीच में है। अगला है संसद की सम्मिलित बैठक की अध्यक्षता की जाती है लोकसभा के स्पीकर के द्वारा, और जो सम्मिलित या संयुक्त अधिवेशन का जो प्रावधान है आर्टिकल 108 के तहत है। अगला है भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन क्या है? गठन किसके तहत है? ये नीति निर्देशक सिद्धांत डायरेक्टिव प्रिंसिपल के तहत आता है और आर्टिकल 40 में है। आर्टिकल 40 में इसके बारे में या 40 में इसके बारे में प्रावधान है। भारत में अधिकांशतः बेरोजगारी किस प्रकार की? संरचनात्मक स्ट्रक्चरल बेरोजगारी भारत में अधिक है। बेरोजगारी समस्या से गरीबी बढ़ती है, क्योंकि क्योंकि गरीबी रेखा से नीचे रहने वालों की संख्या क्या होती है? बढ़ती है।
अगला है समेकित बाल विकास सेवा इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस नामक कार्यक्रम का प्रारंभ किया गया, वर्ष 1975 में प्रारंभ किया गया था। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य भाव क्या है या थीम क्या रही है? तीव्रतर एवं अधिक सम्मिलित वृद्धि। ठीक है, ये 2007 से लेकर 2012 तक कार्य करती है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। जो सबसे लास्ट बारहवीं पंचवर्षीय योजना जिसके बाद कोई पंचवर्षीय योजना नहीं बनाएगी वो 2012 से 2017 तक थी। ज्यामितिक माध्य भी प्रयोग किया जाता है निम्नलिखित ज्ञात करने के लिए, किसके लिए? तो जनसंख्या वृद्धि दर और जीएनपी अर्थात सकल राष्ट्रीय उत्पाद की दर ज्ञात करने के लिए ज्यामितिक माध्य का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे दोनों अर्थात जनसंख्या वृद्धि और जीएनपी दोनों के लिए, तो सी ऑप्शन हो जाएगा। हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप या फसल कौन सा था? तो मैक्सिकन गेहूं था। 1960 के दशक में हरित क्रांति भारत में प्रारंभ हुई थी। निम्नलिखित में से एक भारतीय कृषि की विशेषता क्या नहीं है? प्रकृति पर अधिक निर्भरता है, उत्पादकता का निम्न स्तर है, फसलों की विविधता है, परंतु बड़े खेतों की प्रधानता नहीं। भारत में जो जोत हैं वो क्या हैं? वो छोटे हैं। तो यहाँ पे डी वाला इसकी विशेषता नहीं है। अगला है भागीरथी घाटी में राजमा और आलू की खेती प्रारंभ करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो ये बिल्सन को दिया जाता है, बिल्सन महोदय को दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है कि भारत में निम्नलिखित में से प्रत्यक्ष कर डायरेक्ट टैक्स कौन सा नहीं है? देखिए डायरेक्ट टैक्स के तहत आपका आयकर आएगा, इनकम टैक्स, संपत्ति कर वेल्थ टैक्स आएगा, संपदा शुल्क स्टेट ड्यूटी आएगा, परंतु बिक्री कर जो बिक्री कर जो है सेल्स टैक्स जो है ये अप्रत्यक्ष कर इनडायरेक्ट टैक्स के तहत आता है, डी ऑप्शन। अगला है निर्यात आयात बैंक या एग्जिम बैंक का गठन भारत में कब किया गया? उन्नीस सौ बयासी में किया गया था, उन्नीस सौ बयासी में इसका गठन किया गया। स्वतंत्र भारत के प्रथम वित्त मंत्री कौन थे? श्री जॉन मथाई थे, श्री जॉन मथाई थे। अगला है, एक सेकेंड, हाँ, कुल राष्ट्रीय उत्पाद एनएनपी और सकल राष्ट्रीय उत्पाद क्या है? तो ये राष्ट्रीय उत्पाद का मूल्य मापन के लिए इस्तेमाल होने वाले कह सकते हैं इंस्ट्रूमेंट हैं। अगला है भारत में राष्ट्रीय आय के प्राकलन एस्टिमेट्स तैयार किए जाते हैं किसके द्वारा? केंद्रीय सांख्यिकीय संगठन के द्वारा तैयार किए जाते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? 1935 में हुई थी। 1935 में आरबीआई अधिनियम 1935 के तहत 1 अप्रैल 1935 को। एक रुपए के भारतीय नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? वित्त मंत्रालय के सचिव के। इससे ऊपर के जो नोट होते हैं उस पर आरबीआई के गवर्नर के हस्ताक्षर होते हैं। आगे बात करते हैं, ध्वनि का वेग महत्तम कहाँ होता है? धातु में सबसे अधिक होता है इसका वेग। निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया स्वेद वाष्पन इवोपरेशन ऑफ स्वेट से संबंधित है? उष्मा शोषक क्रिया, उष्मा शोषक क्रिया। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक उर्वरक नहीं है? यूरिया, सुपरफॉस्फेट, पोटेशियम नाइट्रेट, ये रासायनिक उर्वरक है, सोडियम सल्फेट जो है ये क्या है? विरंजक के रूप में कार्य करता है। अगला है प्लास्टिक में कौन सी गैस उत्पन्न होती है? पॉलीथिलीन, पॉलीथिलीन गैस उत्पन्न होती है। अगला है मिश्र धातु में किस पदार्थ का संयोग निष्कलंक इस्पात मतलब स्टेनलेस स्टील बनाने में नहीं होता है? तो स्टेनलेस स्टील बनाने में कार्बन, क्रोमियम, मैंगनीज का इस्तेमाल होता है, परंतु इसमें मोलिब्डेनम का इस्तेमाल नहीं होता है। फ्रिजों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो इसमें क्लोरोकार्बन गैस भरी जाती है जो ओजोन परत को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? तो लाल रंग का सर्वाधिक प्रयोग इस्तेमाल किया जाता है और सबसे कम बैंगनी कलर का किया जाता है। ठीक है, तो प्रकाश संश्लेषण की दर सबसे अधिक लाल में, सबसे कम बैंगनी में होती है। अगला है वयस्क मानव शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है? 206 होती है। इन्फ्लुएंजा रोग क्या है? ये वायरस जनित रोग है, वायरस से होने वाला रोग है। एंजाइम क्या होता है? एंजाइम एक बायो उत्प्रेरक होता है। निम्नलिखित में से कौन संक्रामक बीमारी है? इन्फेक्शन से होने वाली संक्रामक बीमारी है। देखिए संक्रामक बीमारी जो आपका मतलब कह सकते हैं रोग कारक जीवाणु के संचरण, वायु, जल, भोजन, रोगवाहक कीट तथा शारीरिक संपर्क से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में होता है। तो इसमें छोटी माता, गलसुआ, परिसर्प, अरल मतलब हर्पीज, ये सभी हैं, परंतु एड्स जो है ये संक्रामक बीमारी में नहीं आएगा। निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक अव्यवस्था जेनेटिक डिसऑर्डर नहीं है? Down syndrome, haemophilia, sickle cell anaemia, ये सभी तीनों हैं, परंतु इरिटेबल, इरिटे, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम जो है ये आंत से संबंधित बीमारी है, आंत से हो, आंत में होने वाली बीमारी है। ठीक है, जो तनावग्रस्तता, अनियमित, अनियमित दिनचर्या व ठीक से न सोने के कारण होती है। कोबरा सर्प का विष कैसा होता है? तंत्रिका विषी होता है, तंत्रिका विषी होता है। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि जल में घुलनशील विटामिन, देखिए जल में घुलनशील विटामिन दो विटामिन है, बी और सी, याद रखिएगा बी और सी, तो यहाँ ऑप्शन में सी है तो बी ऑप्शन हो जाएगा। तो बी और सी जल में घुलनशील है और ध्यान रखिएगा ये दोनों वसा में घुलनशील नहीं। कई बार प्रश्न पूछता है जल में घुलनशील, कई बार पूछता है वसा में घुलनशील। तो बी और सी के अतिरिक्त जितने हैं वो वसा में घुलनशील हैं और बी और सी जो है ये जल में घुलनशील हैं। जो जल में घुलनशील होगा वो वसा में घुलनशील नहीं होगा, जो वसा में घुलनशील होगा वो जल में घुलनशील नहीं होगा। तो ऐसे इसको याद रखिएगा। अगला है शल्य क्रिया, सर्जरी में आर्थ्रोप्लास्टी क्या है? तो कूल्हे के जोड़ का प्रतिस्थापन, उदाहरण के तौर पर घुटने, कूल्हे आदि मानोगे कि आर्थ्रोप्लास्टी किया जाता है। ठीक है, तो आर्थ्रोप्लास्टी के तहत ये आ जाएगा आपका। रतौंधी निम्नलिखित में से किसकी अल्पता डिफिशियंसी से होता है? तो ये विटामिन ए की कमी के कारण होता है, विटामिन ए की कमी से होता है। कोलेस्ट्रॉल का असमान स्तर संबंधित है किससे? धमनियों के कठोर हो जाने से। देखिए कोलेस्ट्रॉल का संबंध धमनियों से है। धमनियां क्या होती हैं? मोटी पेशी तथा लचीली भित्तियुक्त रुधिर नलिकाएं जो रुधिर को हृदय से विभिन्न अंगों तक पहुंचाती हैं, धमनियां कहलाती हैं। ये शरीर में गहराई में स्थित होती हैं तथा इनमें कोई कपाट नहीं पाया जाता। फुसफुस धमनी जो होती है, फुसफुस धमनी के अतिरिक्त सभी धमनियों में ऑक्सीकृत रुधिर प्रवाहित होता है। ऑक्सीजन युक्त, ऑक्सीकृत मतलब ऑक्सीजन युक्त रुधिर प्रवाहित होता है, क्योंकि ये हार्ट से आपके शरीर के विभिन्न अंगों में जाती हैं। अगला है आजकल सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस कौन सी है? तो यह है आपकी कीबोर्ड है। कौन सी है? कीबोर्ड है। कार में लगा हुआ गति मापक यंत्र निरूपित करता है किसको? तो डिजिटल कंप्यूटर को निरूपित करता है। साधारण शब्दों में नेटवर्क का नेटवर्क क्या कहलाता है? नेटवर्कों का नेटवर्क क्या है? तो ये इंटरनेट है। क्या है? इंटरनेट है। किसी संगठन की वेबसाइट का डॉट कॉम अंश सूचित करता है किसे? कमर्शियल को। कॉमर्शियल को। इनमें से कौन सा उद्योग चुंबकीय स्याही गुण पहचान जो एम आई सी आर होता है अर्थात मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रीडर, इसका इस्तेमाल सबसे अधिक कहाँ होता है? तो जो बैंक होता है वहाँ पे चेक को पढ़ने के लिए इस्तेमाल होता है। भारतीय सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? परक, परम है, ठीक है। इसकी, इसका जो कह सकते हैं निर्माण है वो सीडेक ने किया था। आगे बढ़ते हैं, अगला है संगणकों या कंप्यूटरों में आईसी जो चिप होती है इस प्रायः किससे बनी होती है? तो ये आपकी सिलिकॉन से बनी होती है, सिलिकॉन से। निम्नलिखित में से कौन सा जैविक मूल, जैविक मूल का है, ऑर्गेनिक ओरिजिन का है? तो मूंग जो, मूंगा जो होता है, कोरल, कोरल लीफ, ये जैविक मूल का होता है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्नलिखित में किसके संरक्षण संबंधित है? तो ये ओजोन परत के संरक्षण संबंधित है। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 16 सितंबर उन्नीस सौ सतासी को ये, ये समझौता हुआ था, कहाँ पे? कनाडा के मॉन्ट्रियल में। इसीलिए ओजोन दिवस जो है प्रत्येक वर्ष 16 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिक तंत्र है, मतलब सबसे जल्दी, मतलब बहुत अधिक संवेदनशील है, जो वैश्विक तापमान द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा? तो आर्कटिक और ग्रीनलैंड हिम चादर, ये ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान नीरी का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय जो है महाराष्ट्र के नागपुर में है। इसकी स्थापना 1958 में हुई थी। निम्नांकित में से कौन एक वायुमंडल के ओजोन परत की मोटाई मापने वाली इकाई है? तो डॉप्सन में मापा जाता है। किसमें? डॉप्सन में मापते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण कारक जैवीय रूप से अपघटित होता है? बायोडिग्रेडेबल होता है, तो जो मल होता है ये बायोडिग्रेडेबल होता है। उत्तराखंड की किस जनजाति द्वारा ऋतु प्रवास किया जाता है? तो जो भोटिया जनजाति है इसके द्वारा ऋतु प्रवास किया जाता है। अगला है आपका किंगरी बिंगरी, नीति, शैल, साल और धर्मा उत्तराखंड के क्या हैं? तो ये आपके दर्रे हैं, पासेस हैं। उत्तराखंड में निम्नलिखित में से कौन विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया? तो 2005 में नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व को घोषित किया गया था। अगला है अस्थायी जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किस जिले में प्रति 1000 पुरुष पर महिलाओं की संख्या सबसे अधिक है? तो ये अल्मोड़ा में सबसे अधिक है, ठीक है। सबसे कम आपका कहाँ पर? हरिद्वार में। सोमनाथ या मासी मेला उत्साहपूर्वक किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये उत्तराखंड में, उत्तराखंड में मनाया जाता है, उत्तराखंड के अल्मोड़ा जनपद में। आगे चलते हैं, इनमें से कौन सा नृत्य उत्तराखंड का नहीं है? देखिए जागर, चांचरी, थड़िया, ये सभी उत्तराखंड के, परंतु तेरह ताली ये राजस्थान का है। वह प्रदेश जिसने अटल खाद्यान्न योजना आरंभ प्रारंभ की, उत्तराखंड ने प्रारंभ की थी वर्ष 2011 में। उत्तराखंड की विधानसभा में किस समुदाय को नामांकित सीट प्रदान की गई है? इन एंग्लो इंडियन पहले की गई थी, अब परंतु 104वें संविधान संशोधन के माध्यम से इसको केंद्र में भी, मतलब लोकसभा में भी और राज्यों की विधानसभाओं में भी समाप्त कर दिया गया है। माना दर्रा स्थित है कहाँ पर? उत्तराखंड में है। उत्तराखंड राज्य के किस जिले से चिपको आंदोलन प्रारंभ हुआ था? तो चमोली जिले से प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में, ठीक है। अब यहाँ पे ये रीजनिंग वाले प्रश्नों को छोड़ते हुए रीजनिंग और करंट अफेयर के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पे छोड़ देते हैं और जो विविध वाले प्रश्न उनको देख लेते हैं। किस राज्य में बौद्ध स्थल ताबो मठ अवस्थित है? तो ताबो मठ जो है ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है, स्पीति नदी के तट पर है, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन के दोहा चक्र में केंद्रीय मुद्दा क्या रहा है? कृषि से संबंधित मुद्दे इसमें रहे हैं, तो ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगला है पुस्तक भारत की दूसरी स्वतंत्रता के लिए कौन रहे हैं? लोकनायक जयप्रकाश नारायण।
आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ कौन से हैं? जोशी मठ, द्वारका, पुरी, श्रृंगेरी। जोशी मठ आपका उत्तराखंड में है, यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ब्रिक्स देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन किस देश में हुआ था? 2009 में रशिया में हुआ था, रूस में। 2010 में जब इसका आयोजन होता है तो उसमें अफ्रीका भी शामिल हो जाता है। पहले ब्रिक था फिर ब्रिक्स हो जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा विकसित किया गया? तो पाकिस्तान के जो अर्थशास्त्री रहे महबूब उल हक, बाद में उन्नीस सौ जब बांग्लादेश बनता है उन्नीस सौ इकहत्तर में तो ये बांग्लादेश के नागरिक हो जाते हैं। काबा क्या है? काबा मुस्लिम पवित्र स्थल है जो कहाँ पे? सऊदी अरब में स्थित है। जी एट मशकोका पहल संबंधित है किससे? तो ये जो है आपका मातृ एवं शिशु के स्वास्थ्य से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आपका, ऑस्ट्रेलिया वासी किस मौसम में क्रिसमस मनाते हैं? ये गर्मी में मनाते हैं, क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया क्या है? दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। जब उत्तरी गोलार्ध में ठंडी होती है तो दक्षिणी गोलार्ध में गर्मी होती है। तो 25 दिसंबर जो होता है, जब उत्तरी गोलार्ध में ठंडा मौसम होता है तो 25 दिसंबर दक्षिणी गोलार्ध में गर्म मौसम होता है। संसद में पहला लोकपाल विधेयक कब रखा गया था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में, और 2013 में अंततः ये अधिनियम पारित होता है। रणवीर सिंह बिष्ट का संबंध किससे रहा है? तो इनका संबंध चित्रकला से रहा है। इन्हें उन्नीस सौ इक्यानवे में पद्मश्री दिया गया था। कैलाश मानसरोवर तीर्थ यात्रा के लिए वीजा लेना पड़ता क्योंकि यह स्थित है चीनी तिब्बत में। ए पैसेज टू इंडिया पुस्तक किसने लिखी है? ये ई एम फोस्टर ने, ई एम फोस्टर ने लिखी है। वायुयान में ब्लैक बॉक्स का रंग कैसा होता है? ब्लैक बॉक्स का रंग नारंगी कलर का होता है, नारंगी रंग का होता है। इसी के माध्यम से हमें जानकारी मिलती है कि वायुयान की दुर्घटना किन तकनीकी कारणों से हुई थी। तो इस प्रकार से इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।